Welcome to study channel, मेरा नाम है मोहम्मद Qaiser. बात करेंगे दोस्तों वहाँ से कुछ बहुत ही महत्वपूर्ण अपडेट्स की, लेकिन आगे बढ़ने से पहले एक ज़रूरी सूचना। बात करेंगे UP triple S C PET 2023 की इस बेस्ट बुक के बारे में जो चक्षु प्रकाशन ने निकाल दी है। देख सकते हैं दोस्तों कि पेट 2023 की संपूर्ण गाइड आ गई है। इस बुक की सहायता से आप अपना पूरा सिलेबस पेट का पढ़ सकते हैं। बिल्कुल लेटेस्ट सिलेबस पर ये आधारित है। एक एक टॉपिक आपको यहाँ पर दिख जाएगा जो भी UP ट्रिपल एस सी ने अपने सिलेबस में दिया है। UP triple S C PET की संपूर्ण गाइड बुक के साथ चक्षु प्रकाशन ने पेट के लिए प्रैक्टिस सेट भी लॉन्च कर दिया है। यदि आपको ये किताबें लेनी है ऑनलाइन तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दिया गया है, और यदि आपको ये किताबें ऑफलाइन लेनी है तो ये इजीली मार्केट्स में अवेलेबल हो जाती हैं। आज की सबसे पहली अपडेट है UP triple S C PET 2023 online form से संबंधित। इस समय फॉर्म भरे जा रहे हैं। फॉर्म भरने की लास्ट डेट है तीस अगस्त। जल्दी से जल्दी आप अपना फॉर्म भर लीजिए, क्योंकि लास्ट समय में वेबसाइट पर काफ़ी ज़्यादा समस्या देखने को मिलती है और आप प्रॉब्लम में फंस जाएंगे। वेबसाइट बिल्कुल भी चलती नहीं है अंतिम समय में, तो जितना जल्दी हो सके फॉर्म भर लीजिए ताकि आप आराम से EXAM अपना दे सकें। यहाँ पर दोस्तों जो थर्ड स्टेप है फ़ोटो साइन अपलोड करने के बाद, जहाँ पर आपको एड्रेस भरना है। यहाँ पर बहुत सारे स्टूडेंट कंफ्यूज हैं कि हम सीओ में क्या भरें, सीओ का मतलब क्या है। तो शॉर्ट में समझ लीजिए, आपको कोई डाउट नहीं रहेगा। पहली चीज़, आप यहाँ पर अपना नाम भी लिख सकते हैं, कोई भी समस्या नहीं होगी। जिन्होंने अपना नाम लिखकर अपना फॉर्म सबमिट कर दिया है वो बिल्कुल भी टेंशन फ्री रहें, कोई भी दिक्कत नहीं है। क्योंकि यहाँ पर देखिए दोनों चीज़ें हैं, नेम भी आप डाल सकते हैं या फिर सीओ भी डाल सकते हैं। सीओ का मतलब क्या है? सीओ का मतलब होता है दोस्तों केयर ऑफ, यानी कि आप किसके केयर ऑफ में हैं, कौन आपकी देख रेख कर रहा है। यहाँ पर केयर ऑफ से मतलब ये है कि आप अपने एड्रेस में वो नाम लिखिए, यदि UP ट्रिपल एस सी कोई लेटर आपको भेजे तो वो आपको मिल जाए। जैसे कि होता क्या है कई बार कि स्टूडेंट अपने गांव पर या अपने मोहल्ले में नहीं रहते हैं, बाहर रहते हैं, पढ़ाई करते हैं, तो उनको बहुत लोग जानते नहीं हैं। मान लीजिए कि आपने यहाँ पर अपना नाम लिख दिया राहुल कुमार, और फिर एक लेटर गया UP ट्रिपल एस सी के द्वारा, उसमें राहुल कुमार आपके गांव का नाम लिखा है। अब लेटर गांव में गया, राहुल कुमार को कोई जान ही नहीं रहा है, लेटर इधर से उधर घूम रहा है पूरे गांव में। तो यदि आपके नाम से आपको कोई लेटर प्राप्त हो सकता है, यदि आपको वहाँ पर सब लोग जानते हैं तो अपना नाम लिखिए, अपने फॉर्म को सबमिट करिए, कोई समस्या नहीं है। लेकिन यदि आपको ये लगता है कि आपके नाम डालने से हो सकता है कि वो लेटर आपको ना मिल पाए, इधर उधर हो जाए, तो यहाँ पर आप अपने फादर का नाम डाल दीजिए केयर ऑफ में, मदर का डाल दीजिए, अंकल का डाल दीजिए, या फिर कोई भी आपके आसपास घर के है जिसके केयर ऑफ में आप हैं तो आप उनका नाम डाल सकते हैं। ये एड्रेस है, इसका कोई आपके सर्टिफिकेट से मिलान नहीं होगा कि आपने यहाँ पर क्या भरा है। तो ये चीज़ आप समझिए आराम से।
आप अपने फादर का नाम डाल दीजिए, कोई भी दिक्कत नहीं होगी, आप अपना नाम भी यहाँ पर डाल सकते हैं। तो केयर ऑफ का मतलब अब आप समझ गए होंगे। अगली अपडेट है यूपी पीएससी से उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग से। चार माह से विसंगतियों की वजह से फंसी हुई है बीईओ की भर्ती। मैंने आपको कल ही इसके बारे में अपडेट दे दिया था कि बीईओ खंड शिक्षा अधिकारी ब्लॉक एजुकेशन ऑफिसर की एक नई भर्ती होनी है। इसका अधियाचन यूपीपीएससी को मिला हुआ है, चार माह हो गए अधियाचन प्राप्त हुए, लेकिन जो अधियाचन प्राप्त है उसमें कुछ विसंगतियां हैं, कुछ उसमें समस्याएं हैं और इसकी वजह से यूपीपीएससी इसका विज्ञापन जारी नहीं कर रहा है। उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग को महीनों पहले मिल चुका है रिक्त पदों का अधियाचन, शासन को करना है निस्तारण। और आपको पता ही है कि चार साल से बीईओ की कोई नई भर्ती हुई नहीं है। तो शासन जितना जल्दी इन विसंगतियों को दूर करता है, यूपीपीएससी इसका विज्ञापन उतना जल्दी जारी कर देगा। तो बीईओ की पिछली भर्ती 2019 में हुई थी, तब से कोई भर्ती आई नहीं। काफ़ी समय से ये पद रिक्त हैं और इन पदों पर विज्ञापन आना है। तो अब दोस्तों ज़्यादा समय लगना नहीं चाहिए। और अभ्यर्थियों ने रिक्त संख्या के बारे में आरटीआई के तहत जवाब मांगा था, तो जवाब में रिक्त पदों की सूचना तो नहीं बताई गई, लेकिन ये क्लियर किया गया कि अधियाचन प्राप्त है यूपीपीएससी को, क्योंकि प्रेजेंट टाइम में श्रेणीवार और आरक्षणवार जो सीटों की संख्या है वो अवेलेबल नहीं है, जिस वजह से सीटों की संख्या नहीं बताई गई। 2019 में 309 पदों पर बीईओ का भर्ती आई थी, जिसके लिए पाँच लाख अट्ठाईस हज़ार छात्रों ने आवेदन किया था। इसमें प्री और मेंस होता है, तो इसका आपको ध्यान रखना है। ग्रेजुएशन प्लस बीएड वाले छात्र यहाँ पर आवेदन कर सकते हैं। तो छात्रों ने मांग की है कि जल्द से जल्द इसका विज्ञापन जारी किया जाए। छात्र लगातार ओवरेज हो रहे हैं, भर्तियां निकल नहीं रही हैं। काफ़ी समय से समकक्ष हड़ताल की वजह से तमाम भर्तियां फंसी हुई थी, वो मामला तो हल हो गया, लेकिन अब कुछ अधियाचन में ही दिक्कत की वजह से इसमें डिले हो रहा है। तो जो भी लोग बीईओ की तैयारी करना चाहते हैं, अपनी तैयारी को शुरू कर दीजिए, क्योंकि बहुत ज़्यादा समय नहीं लगेगा अब इसका विज्ञापन निकलने में। अगली अपडेट सीटेट EXAM को लेकर है। काफ़ी छात्र पूछ रहे हैं कि सीटेट EXAM तय समय पर होगा या नहीं, क्योंकि 20 अगस्त को ये EXAM होना है और सुप्रीम कोर्ट के फैसले के बाद काफ़ी हलचल मची हुई है, चाहे डीएलएड वाले छात्र हों या बीएड वाले छात्र हों। और आपको पता ही है कि सुप्रीम कोर्ट ने बीएड को पीआरटी से बाहर कर दिया है। तो सीटेट EXAM पर भी क्या इसका कोई असर पड़ेगा? फिलहाल की कंडीशन में सीटेट का EXAM तय समय पर होने जा रहा है। तो सीटेट परीक्षा को लेकर कोई भी दोस्तों ये अपडेट नहीं है कि EXAM टलने वाला है। आप लोग अपनी तैयारी करिए, मॉक टेस्ट लगाइए, रिवीजन करिए, प्रीवियस ईयर के पेपर ज़रूर हल करिए, क्योंकि सीटेट का जो पैटर्न है वो बिल्कुल फिक्स होता है, उसी के आधार पर परीक्षाएं होती हैं। और इस बार ऑफलाइन EXAM होने जा रहा है तो काफ़ी अच्छा है। बहुत सारे छात्र ऑफलाइन की ही मांग कर रहे थे, एक ही दिन में परीक्षा आपकी समाप्त हो जाएगी, तो EXAM आपका होने जा रहा है तय समय पर, ये स्थगित नहीं होगा। प्राथमिक शिक्षक भर्ती से बीएड के बाहर होने पर अभ्यर्थियों ने छेड़ा हुआ है अभियान। सबसे बड़ा मुद्दा इस समय का यही है कि बीएड प्राइमरी से बाहर हो गया। बीएड के अभ्यर्थी अभी मांग कर रहे हैं कि सरकार उनके लिए कोई व्यवस्था करे और उनको प्राथमिक में फिर से शामिल करें। इसके लिए छात्र ट्विटर पर कैंपेन कर रहे हैं, जगह जगह पर प्रदर्शन हो रहा है। छात्र ये मांग कर रहे हैं कि सरकार अध्यादेश लाए या फिर पुनर्विचार याचिका डाले सुप्रीम कोर्ट में और बीएड के अभ्यर्थियों को फिर से प्राइमरी में मौका दे। तो देख सकते हैं कि बीएड अभ्यर्थियों के लिए गजट में संशोधन की मांग की है। अभ्यर्थियों ने कहा कि बीएड को शामिल करने से स्कूलों में मिल रहे थे योग्य शिक्षक अड़सठ हज़ार पाँच सौ में बीएड नहीं था। इसका एग्जाम्पल छात्रों ने दिया कि यहाँ पर सीटें खाली रह गई सत्ताईस हज़ार, जबकि कट ऑफ चालीस और पैंतालीस परसेंट था, वहीं पर उनहत्तर हज़ार में बीएड था। वो साठ परसेंट और पैंसठ परसेंट कर दिया गया रिजर्व और अनरिजर्व के लिए। इसके बावजूद यहाँ पर सीटें फुल हो गई। तो ये कुछ तर्क दिया है बीएड के छात्रों ने। हालांकि इस पर अब सरकार को फैसला लेना है कि वो इस मामले में कुछ आगे करते हैं या नहीं। सुप्रीम कोर्ट ने तो बिल्कुल स्पष्ट कह दिया है कि माननीय जोधपुर हाई कोर्ट का जो ऑर्डर है वो सही है, उसमें ना कोई बदलाव है ना कोई रोक है। यानी कि एनसीटीई का अट्ठाईस जून दो हज़ार अठारह का नोटिफिकेशन रद्द माना गया है और उसी नोटिफिकेशन के तहत बीएड प्राइमरी में आया था। अट्ठाईस जून दो हज़ार अठारह के एनसीटीई के नोटिफिकेशन में ये कहा गया था कि यदि बीएड वाले ब्रिज कोर्स कर लें तो वो प्राइमरी में भी शिक्षक बन सकते हैं, लेकिन फिलहाल वो गजट रद्द हो चुका है। तो क्या सरकार इस संबंध में आगे कुछ कार्रवाई करेगी, क्या अध्यादेश वगैरह पर सरकार विचार करेगी, इसको लेकर अभी आपको इंतज़ार करना पड़ेगा। हालांकि बीएड के छात्र काफ़ी मजबूती से अपनी मांग सरकार के सामने रख रहे हैं। कल मैंने इस पर एक वीडियो बनाया था कि क्या सरकार अध्यादेश ला सकती है और ला सकती है तो किस कंडीशन में ला सकती है, और जो सुप्रीम कोर्ट का ऑर्डर है उसके पढ़ने के बाद सरकार अध्यादेश पर कितना विचार करे। तो कल का वीडियो आप हमारा एक बार ज़रूर देखिएगा। हालांकि सरकार के पास ये पावर ज़रूर है कि वो अध्यादेश ला सकते हैं, लेकिन लाना है कि नहीं लाना है ये फैसला सरकार को करना है और इसके लिए हमें इंतज़ार करना होगा। इसी बीच बिहार से एक बहुत बड़ी अपडेट निकल कर आई है। अतुल प्रसाद जो बिहार के बीपीएससी के चेयरमैन हैं, उन्होंने ट्वीट करके बताया है कि बिहार की जो शिक्षक भर्ती की परीक्षा है ये तय समय पर होने जा रही है और होल्डिंग टीआरई यानी कि टीचर रिक्रूटमेंट EXAM को होल्ड करना और disqualification of some candidate are two different things. उन्होंने कहा कि कुछ कैंडिडेट डिस्क्वालीफाई हो गए हैं, लेकिन ये अलग बात है और बिहार की शिक्षक भर्ती परीक्षा को स्थगित करना ये अलग बात है। तय समय पर हम परीक्षा कराने जा रहे हैं, तो जो भी स्टूडेंट एलिजिबल हैं, जो इंटरेस्टेड हैं, वो बिहार के शिक्षक भर्ती की परीक्षा दे सकते हैं। यहाँ पर काफ़ी कन्फ्यूज़न हो गया है बीएड के छात्रों को कि वो EXAM यहाँ पर दें या ना दें। फिलहाल बीपीएससी ने बाहर नहीं किया है बीएड को पीआरटी से। उन्होंने कहा है कि हम अपने नोटिफिकेशन पर कायम रहेंगे। नोटिफिकेशन में बीएड प्राइमरी में एलिजिबल है। हमने क्यों एलिजिबल किया? क्योंकि एनसीटीई ने एलिजिबल किया था और फिलहाल एनसीटीई की तरफ से कोई ऐसी नोटिस नहीं जिससे हम बीएड को प्राथमिक से बाहर करें। क्योंकि आयोग तो कोई एलिजिबिलिटी तय करता नहीं है। एलिजिबिलिटी तय करने के लिए सबसे बड़ी योग्यता एनसीटीई है। एनसीटीई ने अभी तक सुप्रीम कोर्ट के ऑर्डर आने के बाद कोई भी स्पष्टीकरण नहीं दिया है, कोई भी नोटिस जारी नहीं किया है और यही कारण है कि बिहार की बीपीएससी शिक्षक भर्ती में बीएड वाले पीआरटी का EXAM दे सकते हैं और EXAM भी अभी टल नहीं रही है, तो आप चाहें तो EXAM अपना दे सकते हैं। लेकिन EXAM देने में एक समस्या और है। अपडेट आप ये देख सकते हैं, कल की ही अपडेट है कि सीटेट के जो सफल अभ्यर्थी हैं बीएड वाले पीआरटी में, उनका प्रमाण पत्र भी रद्द हो गया है। प्रमाण पत्र रद्दी के समान है। तो ऐसे में बिना सीटेट के कैसे छात्र प्राइमरी में एलिजिबल हो सकता है? तो ये भी एक बहुत बड़ी समस्या है। हालांकि बीपीएससी बिल्कुल कह रहा है कि आप आइए परीक्षा दीजिए। छात्रों का ये आरोप है कि बीपीएससी ऐसा इस वजह से कह रहा है ताकि उनको फ़ी लौटाना ना पड़े। एक बार वो EXAM करा लेंगे, फिर आप बाहर होइए अंदर होइए, उसको कोई मतलब है नहीं, क्योंकि सुप्रीम कोर्ट का ऑर्डर आ गया है तो एनसीटीई भी तो कुछ ना कुछ दिन में नोटिस कुछ ना कुछ देगा ही देगा। या तो सुप्रीम कोर्ट के फैसले को सीधे सीधे मानते हुए नोटिस जारी कर देंगे या फिर कुछ आगे अपील करेंगे। लेकिन सीटेट वाली भी एक कंडीशन है कि इसमें यदि छात्र फेल हो गया या सर्टिफिकेट रद्द हो गया तो पीआरटी से ऐसे ही बाहर है। इसके बावजूद आप चाहें तो बीपीएससी की परीक्षा दे सकते हैं। और ऐसा इस वजह से है क्योंकि बिहार की जो शिक्षक भर्ती का नोटिफिकेशन है पीआरटी वाला, उस नोटिफिकेशन में कहीं भी ये नहीं कहा गया कि ये भर्ती सुप्रीम कोर्ट के फैसले के अधीन है। यही कारण है कि बीपीएससी बच गया है और वो फिलहाल EXAM बीएड के छात्रों से भी पीआरटी का ले सकता है। लेकिन वहीं एमपी की शिक्षक भर्ती में ये कंडीशन लिखी हुई थी, तो एमपी की शिक्षक भर्ती से बीएड प्राइमरी से बाहर हो गया। केवीएस के नोटिफिकेशन में भी ये कंडीशन थी, तो केवीएस की शिक्षक भर्ती से भी बीएड पीआरटी से बाहर हो गया। लेकिन बिहार के बीपीएससी के चेयरमैन का कहना ये है कि अभी भी बीएड प्राइमरी में EXAM दे सकता है। और सबसे बड़ी खबर ये है कि तय समय पर परीक्षा होने जा रही है। और आज की लास्ट अपडेट है स्टाफ नर्स से संबंधित। इसी सप्ताह स्टाफ नर्स का विज्ञापन जारी होने जा रहा है। सात प्रकार के छब्बीस सौ अड़तालीस पदों पर भर्ती के लिए बीपीएससी शुरू करने वाला है आवेदन की प्रक्रिया। काफ़ी समय से इस भर्ती का भी इंतजार हो रहा था और ये विज्ञापन अब होने जा रहा है। इसी सप्ताह इसका नोटिफिकेशन आ जाएगा। तो ये रहा दोस्तों आज की वीडियो में कुछ महत्वपूर्ण अपडेट। वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा लीजिए ताकि आपको सारी जानकारियाँ मिलती रहे। Thanks for watching.